Hello friends, welcome to BPSC Darpan. आज हम 130 मोस्ट इम्पोर्टेंट GK GS का स्टडी करेंगे। यहाँ पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट 130 GK GS का कलेक्शन है, जिसका हम एक एक करके स्टडी करते चलेंगे पूरी डिटेल में, पूरी तरह से, जिससे आपको यह याद भी हो जाए। और यह हमारा samanya Gyan darpan के जनवरी 2023 के बुक से लिया गया है। जैसे कि जानते हैं, हर मंथ के samanya Gyan darpan में सारभूत तत्व के कोष के नाम से 130 GK GS होते हैं और हर मंथ के प्रतियोगिता दर्पण में भी 130 सार संग्रह के नाम से GK GS का कलेक्शन होता है, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इस चैनल पर आपको प्रत्येक मंथ के प्रतियोगिता दर्पण, samanya Gyan darpan और सक्सेस मेरन के सार संग्रह, जिसमें उसके साथ साथ स्मरणीय तथ्य, जहाँ पर 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के कलेक्शन होता है, इसका आपको पर मंथ का ए टू जेड हर मिल जाएंगे आपको वीडियो और उसका पीडीएफ भी। चलिए हम इसका पहले स्टडी स्टार्ट करते हैं और फिर लास्ट में बताएंगे आप पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड और कैसे डाउनलोड करेंगे। और अभी इस चैनल पर आप नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। फर्स्ट टॉपिक हमारा भारतीय इतिहास एवं संस्कृति। वह इतिहासकार जिसने भीमबेटका गुफा की खोज की थी, यह था डॉक्टर विष्णुधर काकनकर। याद रखेंगे, डॉक्टर विष्णुधर काकनकर जो फर्स्ट इतिहासकार थे जिसने भीमबेटका गुफा का खोज किया। ऋग्वेद के दसवें मंडल में चार वर्णित व्यवस्था में से संबंधित सूक्त हैं पुरुष सूक्त। भारत में शिलालेख का प्रचलन सर्वप्रथम किसने किया? तो सर्वप्रथम सम्राट अशोक ने किया था। मौर्य सम्राट अशोक ने शिलालेख का प्रचलन सबसे पहले भारत में किया था। नेक्स्ट है, कनिष्क के राजकवि अश्वघोष ने बौद्धों पर रामायण नामक किस ग्रंथ की रचना की थी? यह बुद्ध चरित्र की रचना की थी। किस युद्ध में राष्ट्रकूट नरेश कृष्णदेव कृष्ण थ्री ने चोल शासक परांतक वन को पराजित किया था? तकोलम का युद्ध में। अलाउद्दीन खिलजी की किस इमारत को इस्लामी वास्तुकला का रत्न कहा जाता है या अलाई दरवाजा को कहा जाता है? कश्मीर के कुछ किस सुल्तान को हिंदू मत मंदिर कश्मीर के किस सुल्तान को हिंदू मंदिरों एवं मूर्तियों को तोड़ने के कारण बुत सिकन मतलब बुत सिकन कहा जाता है या सुल्तान सिकंदर शाह को। ताजमहल का निर्माण करने वाला मुख्य स्थापत्य कलाकार कौन था? यह था उस्ताद अहमद लाहौरी।
जो क्षेत्र मराठों के प्रत्यक्ष नियंत्रण में होते थे उसे क्या कहा जाता था? उसे स्वराज कहा जाता था। किस आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी? तो ये चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध जो सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था, जिसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन। क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत का कौन सा सदस्य बम बनाने की कला सीखने के लिए पेरिस गया था? ये था पी एन वापट। ब्रिटिश सरकार के किस ब्रिटिश सरकार ने किस वर्ष महात्मा गांधी को केसर ए हिंद की उपाधि प्रदान की थी? ये थी 1915 में। और 1915 में ही महात्मा गांधी 9 जनवरी के दिन भारत आए थे, जिसके ब-, जिसके ऊपर जिसकी वजह से प्रत्येक वर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाए जाते हैं। ये भी यहाँ से आप लिंक करके याद रखें। साइमन कमीशन 3 जनवरी 1928 को भारत आया। इसे क्या कहा गया था? इसे व्हाइट मैन कमीशन कहा गया था, क्योंकि इस कमीशन में कोई भी भारतीय नहीं था, सब अंग्रेज थे इसके मेंबर। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना का विचार सर्वप्रथम किसके मन में आया था? ये कैप्टन मोहन सिंह के मन में आया था। पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ था? यह 2 सितंबर 1946 को। पाकिस्तान शब्द का जन्मदाता चौधरी रहमत अली हैं। किस ऑपरेशन के तहत भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गांधी समेत चोटी के सभी महत्वपूर्ण नेता 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार कर लिया गया था? ऑपरेशन जीरो आवर के तहत, क्योंकि 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन की घोषणा की गई थी और 9 अगस्त 1942 को जितने बड़े-बड़े नेता थे, गांधी जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उन उस टाइप के जितने भी बड़े-बड़े नेता थे, सबको इस ऑपरेशन जीरो आवर की तरह तहत अरेस्ट कर लिए थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 ईस्वी में किस भारत के में किस भारतीय ने जनरल डायर का सहयोग किया था? जनरल डायर, डायर का सहयोग करने वाला हंसराज थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीनों गोलमेज सम्मेलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इस समय तीनों जो गोलमेज सम्मेलन हुए थे उसमें इंग्लैंड के प्रधानमंत्री जेम्स रैमजे मैकडोनाल्ड थे। भगत सिंह बटुकेश्वर दत्त के बम फेंकने के समय असेंबली की अध्यक्षता कौन कर रहा था? विठ्ठल भाई पटेल कर रहा था। नेक्स्ट टॉपिक हमारा भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान। 11 दिसंबर 1946 को कौन संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष निर्वाचित हुआ? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, क्योंकि संविधान सभा का गठन 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को ही हुआ था। सेकेंड बैठक जो है 11 दिसंबर 1946 को हुआ, जिसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है इसके अस्थायी सदस्य, अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए।
यह किसका कथन था? राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा की जाएगी। यह था के टी शाह का कथन था यह। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए निर्वाचक मंडल के कितने सदस्य प्रस्तावक एवं कितने सदस्य अनुमोदक होते हैं? इसमें 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक होते हैं। यह सिर्फ राष्ट्रपति के लिए ही नहीं, उपराष्ट्रपति के पद के लिए भी 50 सदस्य में से 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक होते हैं। मोरारजी देसाई सबसे अधिक उम्र में तो वही सबसे कम उम्र में भारत के प्रधानमंत्री कौन बने? तो राजीव गांधी। जैसे कि आप जानते हैं मोरारजी देसाई सबसे उम्र सबसे उम्रदराज व्यक्ति थे जिन्होंने भारत के प्रधानमंत्री बने और सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी थे। जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा पीएलआई लाया गया तब भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? ये थे पी एन भगवती। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में किसने प्रस्तुत किया था? हंसा मेहता ने। किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय कहा जाता है? अनुच्छेद एक सौ उनतीस के तहत। कब से मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के तहत एक नई संस्था जिसे राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था नीति अस्तित्व में आया? यह एक जनवरी 2015 से नीति अस्तित्व में आया। नीति का फॉर्म है, फॉर्म है national institutions for transforming India. एक जनवरी 2015 से पहले नीति आयोग की जगह नीति की जगह योजना आयोग था। अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कब की गई है? जून उन्नीस सौ नब्बे में की गई। राज्यसभा के सदस्यों की अधिक से अधिक संख्या कितनी हो सकती है? दो सौ पचास। नेक्स्ट टॉपिक है पर्यावरण एवं जैव विविधता। जीव भार का जीव भार का पिरामिड जिस परिस्थिति तंत्र में उलट जाता है वह है तालाब। जनरली वाटर में, पानी में जो है जो पिरामिड, उल्टी पिरामिड की जो है जो जीव पारिस्थितिक तंत्र को दर्शाता है। धान की जल प्ला जल प्लाविक फसलों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले साइनोबैक्टीरिया है यह नेस्टॉक और ओलिसीरा। कोनो राष्ट्रीय उद्यान जो हाल ही में नामीबिया से लाए जाने वाले आठ चीते के कारण चर्चित रहा, यह किस राज्य में है? यह मध्य प्रदेश में है। नामीबिया से जो आठ चीते लाए गए थे वो कूनो राष्ट्रीय उद्यान में ही उसे रखा गया है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं।
काजीरंगा वन्य जीव अभ्यारण्य में किस पशु का संरक्षण किया जाता है? यह गैंडा को किया जाता है। काजीरंगा असम में है। मरुस्थलीय प्रदेश का ऐसा जीव जो ठोस मूत्र उत्सर्जित कर जल की संरक्षित जल को संरक्षित करता है तथा जन्म से मृत्यु तक बिना पानी पिए भी जीवित रह सकता है, यह है कंगारू चूहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी पर पेड़ पौधे तथा जीव जंतुओं सहित सभी पारिस्थितिक तंत्र सम्मिलित रूप से कहलाते हैं बायोम। दो या दो से अधिक भिन्न पारिस्थितिक तंत्रों के बीच संक्रमण क्षेत्र जहां जैव विविधता अपेक्षाकृत अधिक होता है कहलाता है इकोटोन। कार्टाजेना का संबंध किससे है? यह जैव सुरक्षा से है। ग्रीन मफलर का संबंध किससे है? यह ध्वनि प्रदूषण से है। दो भिन्न पारिस्थितिक तंत्रों के मध्य का संक्रमण क्षेत्र क्या कहलाता है? यह इकोक्लाइन कहलाता है। नेक्स्ट टॉपिक है जलवायु परिवर्तन एवं आपदा। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत क्या है? ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत सूर्य का प्रकाश है। ओजोन परत के संरक्षण का पता सर्वप्रथम किसने लगाया था? यह जोसेफ फायरमैन ने लगाया था। वायुमंडल में उपस्थित वह गैस जिसके कारण पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होता है वह कार्बन डाइऑक्साइड है। ज्वारोन्मुख आर्द्रभूमि तथा मैंग्रोव परितंत्र संबंधित है संक्रमणकालीन परितंत्र से। कार्बन चक्र की वे प्रक्रिया जिसके द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण में वापस चली जाती है, ये दहन और श्वसन है। भारत में स्थित भारत में किस स्थान पर अचानक बादल फटने के कारण 8 जुलाई 2022 को बाढ़ आ गई, जिससे 16 लोगों की जान चली गई? ये अमरनाथ जम्मू कश्मीर में इस साल यह घटना हुआ है। एक अध्ययन के अनुसार कौन सा ज्वालामुखी जनवरी 2022 में विस्फोटित हुआ, जिससे ग्लोबल वार्मिंग तथा और पृथ्वी की ओजोन परत में के संरक्षण में वृद्धि हुई? ओजोन परत के क्षरण में वृद्धि हुई, मतलब कमी आई। यह टोंगा ज्वालामुखी। किस दिन से केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने एकल उपयोग वाली प्लास्टिक वस्तु जैसे कि पॉलीथीन पर प्रतिबंध लगा दिया है? 1 जुलाई 2022 से।
नेक्स्ट है, किस संस्था द्वारा स्वस्थ पर्यावरण को मानव अधिकार घोषित किया गया है? या संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को एक सौ अस्सीवां स्थान, अंतिम स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा भारत एवं विश्व का भूगोल। पृथ्वी पर अधिकतम ऊंचाई माउंट एवरेस्ट अठासी सौ पचास मीटर की तथा अधिकतम गहराई किसकी है? अधिकतम गहराई मारियाना गर्त की है, जो ग्यारह हजार बाईस मीटर है। देखिए एवरेस्ट की ऊंचाई कहीं कहीं पर अठासी से अड़तालीस मीटर लिखा रहता है, अब जो है कहीं कहीं पर अठासी से पचास मीटर लिखने लगा है। ऐसा माना जा रहा है कि दो मीटर की एवरेस्ट की ऊंचाई बढ़ चुकी है। इसलिए यदि ऑप्शन के अनुसार आप एग्जाम में टिक करेंगे, यदि अठासी से पचास हो तो अठासी से पचास में टिक करेंगे, यदि अठासी से अड़तालीस हो तो उनमें टिक करेंगे। जनरली दोनों ही क्वेश्चन ऑप्शन आंसर में नहीं होगा, ऑप्शन में नहीं होगा दोनों, क्योंकि यह एक कंट्रोवर्शियल मुद्दा है। और मारियाना गर्त की गहराई जो है सो याद करना बड़ा आसान, ग्यारह ग्यारह हज़ार बाईस, ग्यारह और बाईस याद रखेंगे, बीच में जीरो है, ग्यारह हज़ार बाईस मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, विश्व की सबसे गहर विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित सक्रिय ज्वालामुखी ओजस डेल सलाडो है, यह किस दो देशों की सीमा पर स्थित है? यह अर्जेंटीना और चिली की सीमा पर स्थित है। पृथ्वी के कितने प्रतिशत भूभाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है? यह साढ़े उनतीस प्रतिशत भाग पर, मतलब उनतीस पॉइंट थ्री जीरो, उनतीस पॉइंट थ्री जीरो, साढ़े उनतीस नहीं बोल सकते, उनतीस पॉइंट थ्री जीरो प्रतिशत भाग पर यह पाया जाता है। जनरली लोग शॉर्टकट में बोलते हैं तीस प्रतिशत भाग पर जो है सो पूरे महाद्वीप है, बाद बाकी सत्तर प्रतिशत पर जो है सब महासागर है, जल है। तो एक्चुअली तीस यदि ऑप्शन के अनुसार देख लेंगे, यदि तीस हो तो तीस में टिक करेंगे, यदि ऑप्शन में twenty nine point three zero हो तो उसे सही कर टिक करेंगे। दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग को स्वर्ण नगर तथा किम्बरले को किस नाम से जाना जाता है? किम्बरले को हीरो का नगर के नाम से जाना जाता है। जिस तरह जोहान्सबर्ग को स्वर्ण नगर, उस तरह किम्बरले को हीरे के नाम, हीरे के नगर से जाना जाता है, क्योंकि जोहान्सबर्ग में स्वर्ण खदान बहुत ज़्यादा है, उस तरह किम्सबर्ग, किम्स, किम्बरले में हीरे के खदान बहुत ज़्यादा हैं। जॉर्जिया, आर्मेनिया, अजरबैजान को संयुक्त रूप से किस नाम से जाना जाता है? इसे काकेशस राज्य के नाम से जाना जाता है।
ये हमारा सेंट्रल एशिया के बगल में है, जो कहने का मतलब रशियन से, वो रसिया से टच किया हुआ है, ठीक है। तो जॉर्जिया, आर्मेनिया, अजरबैजान जो है उसे काकेशस राज्य के रूप में जाना जाता है। मालाबार तट पर अनेक पश्च जल हैं जिसे स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? उसे कयाल कहा जाता है। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर को कहा जाता है। ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, थार मरुस्थल के पूर्वी सिरे पर खारे पानी की झीलें कौन सी हैं? तो ये सांभर झील है और डिडवाना है। उच्च कोटि की कहवा को किस नाम से जाना जाता है? इसे अरेबिका के नाम से जाना जाता है। जूट उद्योग का पहला कारखाना 1855 ईस्वी में किस स्थान पर लगाया गया था? यह रिसरा में लगाया गया था। इस तरह यह हमारा 60 क्वेश्चंस का जो पार्ट था वो कंप्लीट हो गया। हम नेक्स्ट वीडियो में बचे क्वेश्चंस जो हमारे भारतीय अर्थव्यवस्था और अलग अलग क्वेश्चंस हैं, अलग अलग टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, इकसठ से आगे जो क्वेश्चंस हैं 130 तक, उसे हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। इस वीडियो को यहीं हम रोक देते हैं। और इस वीडियो का जो अभी बनाए हैं हमें एक सौ तीस G K G S most important G K G S का पार्ट है, इसका यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल BPSC darpan से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। और यह वीडियो आपको पसंद आया है तो उसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और यदि इस चैनल पर आप नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मैं जब भी कोई भी वीडियो या पीडीएफ अपलोड करूं इसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। जय हिंद।